नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया दुबे आप सभी का आपके अपने YouTube channel UP ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि आंवला खाने से हमें कितना फ़ायदा होता है और कितना आंवला खाना चाहिए और किस टाइम पे खाना चाहिए। तो चलिए हम ज़्यादा बातें न करते हुए अब वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। आंवला खाने से हमारे शरीर में बहुत ही फ़ायदा होता है। आंवले में विटामिन सी होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो चलिए हम देखते हैं, आंवले में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण रेटिना के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये विटामिन सी का बहुत ही अच्छा माध्यम है। ये आँखों में होने वाली जलन को कम करता है, साथ ही रोशनी बढ़ाने में भी कारगर होता है। तो आप आंवले का सेवन डेली करेंगे तो आपकी आंखों की रोशनी तेज़ी से बढ़ेगी और आंखों से रिलेटेड कोई भी समस्या नहीं होगी। तो इसलिए आप आंवले का सेवन ज़रूर करें। आंवला का चूरन का पेस्ट लगाने से बालों को बढ़ाने में मदद मिलती है। आंवले को आप सुखा करके उसका चूरन बना लें और चूरन बना करके रख दें और उसके बाद उसको पेस्ट बना करके बालों में लगाएं। आंवला बाल और सिर के त्वचा को नमी देता है, जिससे डैंड्रफ और बाल टूटने की समस्या कम होती है। नियमित आंवला खाने से बालों का सफ़ेद होना, झड़ना रुकता है। एक चम्मच आंवला चूर्ण सोते समय या सुबह खाली पेट लेने से पाचन प्रक्रिया सही रहती है। यह उपाय पुराने कब्ज को भी दूर करता है। यदि आपको बहुत पहले से कब्ज हो रही है तो यह उपाय आप ज़रूर करें। आंवला का चूर्ण एक चम्मच सोते समय या फिर सुबह खाली पेट लें, इससे आपकी पाचन प्रक्रिया एकदम सही हो जाएगी। आंवला पेट के अल्सर, पाचन और गैस्ट्रिक समस्या में काफ़ी हद तक आराम पहुंचाता है। आंवला खाने से आपकी पाचन शक्ति मजबूत होगी। यदि आपको खून की कमी है तो खून की कमी के रोगी को आंवला का सेवन के किसी भी रूप में अवश्य करना चाहिए। आंवले में पाए जाने वाले विटामिन सी हमारे भोजन में पाए जाने वाले लौह तत्व को हीमोग्लोबिन में मिलाने का काम करता है। इसलिए हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाने के लिए आंवला का सेवन बेहतरीन है। आंवले में विटामिन सी पाया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिससे आपके शरीर में खून की कमी को पूरा किया जा सकता है। तो इसलिए आंवले का सेवन ज़रूर करना चाहिए। यदि आपको खून की कमी है तो आप आंवले का सेवन ज़रूर करें। आंवले का सेवन आप किसी भी रूप में कर सकते हैं, मुरब्बा बना करके, आंवले का लड्डू बना करके, आंवले का अचार बना करके, वैसे कच्चा आंवला खा करके और आंवले को भून करके खा सकते हैं और आंवले का चूर्ण बना करके खा सकते हैं। तो आप किसी भी रूप में आंवले का सेवन कर सकते हैं।
आंवले का रस आँखों के लिए बहुत लाभकारी होता है। आंवला आँखों की ज्योति को बढ़ाता है। अगर किसी को नकसीर की समस्या है तो आंवले का सेवन लाभकारी होता है। आंवले का पाउडर और शहद का सेवन करें। आंवले के रस में मिश्री मिलाकर सेवन करने से उल्टियों का आना बंद हो जाता है। यदि आपको उल्टी आती है तो आंवले के पाउडर ले लें और उसमें मिश्री मिला लें और उसके बाद उसका सेवन करें, इससे आपकी उल्टी बंद हो जाएगी। आंवला को किसी भी रूप में लिया जा सकता है। इससे आंवला के गुण कम नहीं होते हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार आंवला जूस, आंवला पाउडर, आंवला मुरब्बा, आंवला अचार का सेवन साल भर कर सकते हैं। अगर आंवले का मौसम हो तो ताज़े आंवले का जूस और कच्चा आंवला का सेवन ज़रूर करें, इससे आपके शरीर में बहुत ही फ़ायदा होगा। यदि आप आंवला खाते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं खाते हैं तो आज से ही खाना शुरू कर दें, आपके शरीर को बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। आपको एक ही हफ्ते में फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस यही आंवले खाने के फ़ायदे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे इस चैनल की अच्छी अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी के पास पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, bye bye.